शिवपुरी जिले के देहात थाना क्षेत्र के ककरवाया के पास फोर लेन बाईपास और थीम रोड को जोड़ने वाले मोड़ पर सोमवार की बीती रात ग्वालियर की ओर से आ रहे एक तेज रफ्तार ट्रक ने सगाई पक्की कर लौट रहे बाइक सवार तीन लोगों को कुचल दिया। इस हादसे में एक बाइक सवार की मौके पर ही मौत हो गई। दूसरे बाइक सवार ने जिला अस्पताल पहुंचने से पहले दम तोड़ दिया। तीसरे बाइक सवार की हालत नाजुक बनी हुई है। देहात थाना पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार नवाब साहब रोड के रहने वाले मुरारी पुत्र प्रभु रजक उम्र पैंसठ साल सोमवार को अपने पोते रूपेश रजक की सगाई करने के लिए डेहरवारा गांव गए हुए थे। इनके साथ और भी रिश्तेदार भी कार्यक्रम में शामिल होने गए हुए थे। रूपेश की सगाई पक्की करने के बाद मुरारी रजक अपने भतीजे राकेश पुत्र बच्चू रजक निवासी नवाब साहब रोड व पंकज पुत्र महेश रजक निवासी housing board colony medical college के साथ बाइक पर सवार होकर वापस शिवपुरी की ओर लौट रहे थे। करीब सात बजे जब उनकी bike Gwalior four lane bypass और थीम रोड को जोड़ने वाले मोड़ पर पहुंची तो ग्वालियर की तरफ से आ रहे तेज रफ्तार एक ट्रक के ड्राइवर ने लापरवाही से ट्रक को चलाते हुए सामने से बाइक में जोरदार टक्कर मार दी। हादसा इतना भीषण था कि ट्रक बाइक के ऊपर से निकल गया। हादसे में राकेश और पंकज की मौत हो गई, जबकि मुरारी रजक गंभीर रूप से घायल हो गए। हाईवे एम्बुलेंस की मदद से सभी को जिला अस्पताल लाया गया, जहां डॉक्टरों ने मुरारी को उपचार के लिए आई सी यू में भर्ती कराया है, जबकि पंकज व राकेश को मृत घोषित कर दिया। देहात थाना पुलिस ने मामले की विवेचना शुरू कर दी है।